गतिर्भर्ता प्रभु साक्षी
गतिर्भर्ता प्रभु साक्षी
निवासः शरणं सुहृता।
निवासः शरणं सुहृता।
सुहृत निवासः शरणं सुहृत।
शरणं सुहृत्।
प्रभवः प्रलयः स्थानं
प्रभवः प्रलयः स्थानं
निधानं बीजमव्ययम्।
निधानं बीजमव्ययम्।
So, what to what meaning? Gatihi, लक्ष्य, भर्ता पालक, प्रभु भगवान, साक्षी गवाह, निवासः धाम, शरणम शरण, सुहृत घनिष्ठ मित्र, प्रभवः सृष्टि, प्रलय संहार, स्थानम
गतिः लक्ष्य, भर्ता पालक, प्रभु भगवान, साक्षी गवाह, निवासः धाम, शरणं शरण, सुहृद घनिष्ठ प्रभवः सृष्टि, प्रलय
स्थानं
भूमि स्थिति,
भूमि स्थिति,
निधानम
निधानं
आश्रय, विश्राम स्थल, बीजम बीज, कारण, बीज मतलब बीज और कारण, अव्ययम अविनाशी।
आश्रय, बीजम बीज, कारण, अव्ययम
मैं ही लक्ष्य, पालन करता, स्वामी, साक्षी, धाम, शरण स्थली तथा अत्यंत प्रिय मित्र हूँ। मैं सृष्टि तथा प्रलय सबका आधार, आश्रय तथा अविनाशी बीज हूँ। ठीक है, तात्पर्य अभी हम पढ़ेंगे, पहले कोई रिपीट करेगा, कोई करना चाहता है रिपीट?
गतिर्भर्ता प्रभु साक्षी
गतिर्भर्ता प्रभु साक्षी
निवासः शरणं सुहृतः
निवासः शरणं सुहृत्
प्रभवः प्रलयः स्थानं
प्रभवः प्रलय स्थानं
निधानं बीजम् अव्ययम्।
निधानं बीजमव्ययम्।
गतिर्भर्ता प्रभु साक्षी
गतिर्भर्ता प्रभु साक्षी
निवासा शरणं सुहृत्
निवासा शरणं सुहृत
प्रभवा प्रलयस्थानं
प्रभव प्रलय स्थानं
निधानं बीजमव्ययम्।
निधानं बीजमव्ययम्। और कोई पढ़ेगा? माता जी।
गतिर्भर्ता प्रभुः साक्षी
गतिर्भर्ता प्रभु साक्षी
निवासः शरणं सुहृतम्।
निवासः शरणं सुहृतम्
प्रवः प्रलयस्थानं
प्रभव प्रलयस्थानं
निधानं बीजम् अव्ययम्।
निधानं बीजमव्ययम्। ओके, तात्पर्य Srila Prabhupada द्वारा तात्पर्य डिस्कस कर रहा हूं मैं एक एक लाइन, इसलिए I just made it like that. Om ज्ञानातिमिरन्दस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः। नमो विष्णु पदाय कृष्ण पृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामी इति नामिने। नमस्ते सारस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे। ओके, Srila Prabhupada लिख रहे हैं यहाँ पर, गति का अर्थ है गंतव्य लक्ष्य। भगवान अपने गुणों के बारे में बता रहे हैं श्लोक में, या यूं समझ लीजिए भगवान ने बता रहे हैं कि जितना तुम सोचते हो मैं तुम्हारे निकट हूं, उससे ज्यादा निकट हूं। भगवान हमें हमसे ज्यादा जानते हैं और हमेशा हमारी मदद करने में तत्पर रहते हैं, और हम हैं जो उनकी मदद नहीं लेना चाहते, नहीं लेने में तत्पर हैं हम। हमारी ट्रेजेडी है, वो ट्रेजेडी मूवीज आती थी ना एंड में, that's a tragedy. सो मगर भगवान अपने बारे में हमें बता रहे हैं कि जिससे हमें भगवान से और प्रेम हो जाए, बल्कि नौवां अध्याय परम गुह्य ज्ञान। सो इसमें भगवान प्रेम की चर्चा कर रहे हैं इस अध्याय। और प्रेम मतलब कि एक भक्त के लिए भगवान सब कुछ नहीं, त्वमेव माता पिता त्वमेव, त्वमेव बंधु सखा त्वमेव, वो एग्जैक्टली यही है। इसी से शायद इसी को पढ़ के किसी ने बनाया होगा, अच्छा बनाया, कोई बुरा नहीं है, it's nice. सो भक्त के लिए भगवान सब कुछ है। क्या क्या कह रहे हैं कृष्णा? कृष्णा कह रहे हैं गति। गति का अर्थ है गंतव्य लक्ष्य, जहां हम जाना चाहते हैं। सो गति का मतलब प्रभुपाद लिख रहे हैं लक्ष्य। संस्कृत में मतलब यही है गति का, जहां पहुंचना है आपको, आपकी गति क्या है। वैसे तो गति का मतलब ये भी होता है कि स्पीड भी बात है वैसे तो गति, मगर यहाँ पे गति मतलब ये नहीं है, यहाँ पे है कि आपकी गति क्या, आपकी डेस्टिनेशन क्या है।
बोलते भी हैं।
बोलते हैं ना आपकी गति क्या है, या गति का मतलब ये भी है डेस्टिनी। डेस्टिनी मतलब कैसे कहेंगे हिंदी में?
भाग्य।
आपका भाग्य क्या, आपकी गति क्या है, क्या होगा आपका आगे, उस सेंस में भी यूज होता है नहीं गति का।
सो Prabhupada लिख रहे हैं गंतव्य या लक्ष्य, जहां हम जाना चाहते हैं। वेल, लेकिन चरम लक्ष्य तो कृष्ण है, यद्यपि लोग इसे जानते नहीं। हम सबका लक्ष्य भगवान ही है, चाहे हम भक्त हैं चाहे अभक्त हैं। इसलिए भगवान कह रहे हैं मैं सबका गति हूं, मैं ही लक्ष्य हूं सबका। मम वर्तमानुवर्तन्ते मनुष्य पार्थ सर्वथा। कौन सा श्लोक है?
अच्छा, 4.11 सेकंड लाइन है।
हाँ, क्या है? यथा माम प्रपद्यन्ते ताम सतय भजाम्यहम मम वर्तमानुवर्तन्ते मनुष्य पार्थ सर्वश। मैं ही सबका गंतव्य हूं, जो जिस प्रकार मेरी शरण लेता है मैं उस प्रकार उसको अवार्ड दे देता हूं। सो वैष्णव तो जानते हैं ये, और अवैष्णव नहीं जानते, बस फर्क है और कुछ नहीं है। जो जानते हैं कृष्णा गति है वो तो कृष्ण की भक्ति करते हैं, जो नहीं जानते कृष्ण गति है वो क्या करते हैं? उनकी भी गति कृष्ण ही है, मगर वो करते कुछ और है। क्यों? क्योंकि आत्मा की गति तो, आत्मा का लक्ष्य तो कृष्ण ही, आत्मा तो जानती है भी मेरा लक्ष्य कृष्ण है। और कृष्ण कौन है? कृष्ण कौन है? कृष्ण परम आनंद है, नहीं सच्चित आनंद है, नहीं है। कृष्ण ज्ञान के सागर है, आनंद के सागर है, परफेक्ट है, हैप्पीनेस है। सो आत्मा इस संसार में कृष्ण को ही ढूंढ रही है एक्चुअली। किस रूप में? परम आनंद के रूप में, परफेक्टनेस के रूप में। नहीं, सब लोग ये तो चाहते हैं, मैक्सिमम हैप्पीनेस चाहते हैं ना, और सब लोग परफेक्ट बनना चाहते हैं, परफेक्शन तक पहुंचना चाहते हैं, नहीं चाहते हैं? साइंटिस्ट, फिलोसफर्स, हम भी परफेक्ट बनना चाहते हैं, सब लोग टॉप मोस्ट बनना चाहते हैं, या उस व्यक्ति का जुड़ना आता है जो टॉप मोस्ट है, है नहीं? क्यों? क्योंकि हम कृष्ण को ढूंढ रहे हैं, हमें भगवान का एक्सपीरियंस है और इसलिए हम उन्हीं को ढूंढते जाते हैं। मगर प्रॉब्लम यह है कि हम उनको भूल गए और हम उनको अलग अलग चीजों में ढूंढ रहे हैं। हमें हैप्पीनेस चाहिए, हमें परफेक्ट बनना है, तो दुनिया कहती है हाँ चलो ठीक है तुम्हें चाहिए तो पैसे से बन सकते हो। तो लक्ष्य तो हमारा कृष्ण ही है, लक्ष्य तो हमारा कृष्ण की परफेक्शन, कृष्ण की हैप्पीनेस ही है। मगर प्रॉब्लम यह है कि हम उनको भूल गए, इसलिए लोग आके फिर एडवर्टाइज कर रहे हैं, ठीक है तुम्हें चाहिए तो पैसे में ढूंढ लो, तो फिर हम पैसे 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 से वो लक्ष्य प्राप्त करना चाहते हैं। नहीं, ऐसे ही है ना। कुछ लोग कहते हैं ठीक है पैसे छोड़ो, तुम्हें हम लोग, तुम धर्म का पालन करो, धर्म पालन करने से तुम्हें परफेक्ट हैप्पीनेस मिलेगी। और ठीक है, कुछ लोग वहां पे चले गए। कुछ लोग कहते हैं अपनी इच्छाएं पूरी करो, जो मन में आए वो करके दिखाओ, दुनिया को कुछ करके दिखाओ, तब तुम्हें परफेक्टनेस, तब तुम्हें हैप्पीनेस मिलेगी। तो वहां ढूंढ रहे हैं। तो गलत एडवर्टाइजमेंट है बेसिकली लोगों का। हम भी एडवर्टाइज कर रहे हैं मंदिर में, भाई भगवान के पास आता तो तुम्हें यहाँ पे परफेक्ट हैप्पीनेस, परफेक्शन मिलेगी। सो इसीलिए प्रभुपाद कह रहे हैं कि सबका चरम लक्ष्य कृष्ण है, मगर लोग ये नहीं जानते, गलत जगह ढूंढ रहे हैं भगवान को। बस।
जो कृष्ण को नहीं जानता वह पथभ्रष्ट हो जाता है। नहीं जानता वो फिर गलत गलत जगह भगवान को ढूंढने लगता है। भगवान की खोज तो सभी कर रहे हैं, सब खोज में ही लगे हैं और कुछ नहीं। था तो ब्रह्मा जिज्ञासा, सब जिज्ञासा ही करने में लगे हैं, खोज में लगे हैं। और ये कोई डिनाई नहीं कर सकता कि सबको सच्चिदानंद चाहिए, नहीं, सबको इटर्नल बनना है, नॉलेज चाहिए, हैप्पीनेस चाहिए, बस मीन्स गलत है, मीन्स गलत गलत है। और उसकी तथाकथित प्रगति या तो आंशिक होती है या फिर भ्रमपूर्ण। प्रभुपाद दो शब्द इस्तेमाल कर रहे हैं, या तो उसकी प्रगति आंशिक होती है या भ्रमपूर्ण। प्रभुपाद इंग्लिश में लिख रहे हैं, या तो उसकी गति पार्शियल होती है या हेलुसिनेटरी। वहां पे एक्चुअली बहुत अच्छा वर्ड प्रभुपाद ने यूज किया है। सो हम लोग सब भगवान को ढूंढ रहे हैं, अगर भगवान नहीं पता हमें, भगवान को भूल गए, तो उन्हीं भगवान को हम अलग अलग जगह ढूंढेंगे, नहीं तो पैसा भगवान बन जाएगा किसी के लिए, किसी के लिए अपनी इच्छाएं भगवान बन जाएंगी। यही होता है ना, यही सब कुछ है मेरे लिए, this is my God, money is God. नहीं, वो बन गया क्योंकि उसको लग रहा है वहां से मिलेगा। तो या तो उनकी प्रगति पार्शियल होगी या हेलुसिनेटरी। हेलुसिनेटरी समझते हो? हेलुसिनेटरी प्रभुपाद इस्तेमाल कर रहे हैं उन लोगों के लिए जो कि भगवान को छोड़ के इस संसार के सपने में घूम रहे हैं। भ्रमपूर्ण, भ्रमपूर्ण है ना, गलत जगह ढूंढ रहे हैं ना भगवान को, उनकी गति भ्रमपूर्ण है। भोगियों की बात कर रहे हैं। और आंशिक किन की बात कर रहे हैं? योगियों की और ज्ञानियों की। उनकी गति भ्रमपूर्ण है क्योंकि वो कृष्ण को कहां ढूंढ रहे हैं? ज्योति में। That's wrong. सो दो तरह के लोग हैं, आंशिक और भ्रमपूर्ण। ऐसे अनेक लोग हैं जो देवताओं की को भी अपना लक्ष्य बनाते हैं। तद अनुसार कठोर नियमों का पालन करते हुए चंद्रलोक, सूर्यलोक, इंद्रलोक, महरलोक, विभिन्न लोकों को प्राप्त होते हैं। कुछ लोग समझते हैं कि उनकी गति देवी देवताएं हैं, उनकी गति भी आंशिक है, वहां जाके रुक जाते हैं। प्रभुपाद पर्पट में लिख रहे हैं कि वो लोग, पूरा पर्पट नहीं पढ़ रहा, कि वो लोग लिफ्ट सीढ़ी से जाना चाहते हैं, मगर प्रभुपाद लिख रहे हैं एलिवेटर से जाते हो तो बेस्ट ही है ना लिफ्ट से। भक्त लिफ्ट से जा रहे हैं भगवान के पास डायरेक्ट, देवी देवताओं के उपासक सीढ़ी से जा रहे हैं। पहले सूर्य लोक, फिर चंद्र लोक, फिर धीरे धीरे ऊपर बढ़ के, फिर धीरे धीरे ऊपर बढ़ते रहेंगे। अतः मनुष्य को चाहिए कृष्ण तक सीधे पहुंचे, क्योंकि इससे समय तथा शक्ति की बचत होगी। तो ये मतलब है गति। सो गति मतलब गोल, अपना पहले गोल डिसाइड करो। भगवान कह रहे हैं अपना गोल सेट करो अपने जीवन में। हमारा गोल भगवान है, और जिसका गोल भगवान है उसकी लाइफ भी भगवान के हाथ में आ जाती है। डिवोटीज की लाइफ कर्मों में नहीं होती, डिवोटीज की लाइफ भगवान हैंडल करते हैं। इसलिए भगवान दूसरा शब्द बोल रहे हैं भर्ता। भर्ता मतलब पालक। मैं अपने भक्तों का पालक हूं, नॉन डिवोटीज का भी पालन करता हूं, मगर अपने भक्तों का पर्सनली पालन करता हूं। नहीं, प्रभुपाद लिख रहे हैं। एक्चुअली भर्ता का मतलब होता है धार्यति, धारण करना। बिभर्ति, बिभर्ति नहीं शब्द होता संस्कृत में, धारण करना। सो जो धारण करते हैं, प्रभुपाद लिख रहे हैं, जब सब कुछ कृष्ण की शक्ति पर आश्रित है, अतः कृष्ण की शरण लिए बिना किसी वस्तु का अस्तित्व नहीं हो सकता। प्रभुपाद भर्ता को एक्सप्लेन कर रहे हैं क्यों भगवान सबका पालन कर रहे हैं, क्योंकि सब भगवान का ही है। भाई जिसका है वही तो पालन करेगा, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है नहीं। हमारी ना रिस्पॉन्सिबिलिटी है पूरे इंडिया के पालन करना, प्राइम मिनिस्टर की है। सो भगवान अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझते हैं कि मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है सबका पालन करना। तो नास्तिकों के पालन कर रहे हैं, भक्तों का पालन कर रहे हैं, भोगियों का पालन कर रहे हैं, भोगियों का पालन कर रहे हैं, कृपा से सब कुछ दे रहे हैं, सूर्य, चंद्रमा, हवा, पानी। और वैष्णव अपने भक्तों का पालन कैसे कर रहे हैं? अपने भक्तों का पालन कर रहे हैं उनकी भक्ति की रक्षा करके, इस तरह से उनका पालन करते हैं। वो भगवान अपने भक्तों का पालन करते हैं अपनी भक्ति में रस प्रदान करके। अब भक्तों को खाने में रस देते हैं, पैसे में रस देते हैं, तो चलते रहते हैं, नहीं चलते रहते हैं। अगर कहीं भी रस नहीं आएगा तो क्या करोगे आप? सुसाइड कर लोगे, मर जाओगे। तो भगवान इस तरह से पालन, भगवान एक्चुअली रस देके पालन कर रहे हैं। बाहर बाहर से सूर्य, चंद्रमा, अग्नि, वायु शरीर को पालन कर रहे हैं, अंदर से रस देके पालन कर रहे हैं। इसलिए भगवान हर एक को रस देते हैं। चाहे आप पैसे के पीछे भागोगे ना तो वहां पे भी रस मिलेगा। आप कुछ भी करने लगो वहां रस मिल जाएगा। अब गंदी से गंदी चीज करने लगो उसमें भी रस आने लगेगा धीरे धीरे। होता ही नहीं होता, पहले तो इरिटेशन होगी फिर रस आने लगेगा। वो रस कौन दे रहा है? वो भगवान दे रहे हैं, क्योंकि आपको आपका पालन कर रहे हैं। चलो अभी करते रहो, अभी करो, तुम्हें चाहिए ना, ठीक है तुम्हें करो, और तुम्हें मैं आनंद भी दूंगा कि तुम्हें कर पाओ, अपनी इच्छा पूरी करो चलो। और जब इच्छा पूरी करोगे मुझे छोड़कर तो दुख मिलेगा, दुख मिलेगा तो मेरे पास आ जाओगे। भक्तों का भी पालन करेंगे रस देकर, अगर भक्ति में कुछ आनंद ही नहीं आया तो फिर तो सब छोड़ ही दें। इसलिए रूपा गोस्वामी कह रहे हैं क्लेश आग्नि शुभदा, भक्ति शुरू करते ही आनंद आने लगता है। अब कोई क्वेश्चन पूछ सकता है, भक्ति शुरू करते ही आनंद क्यों आता है? हम तो डिजर्व करते नहीं। नहीं, हमने क्या किया, हमें तो माला भी सही से नहीं हो रही, वो भी छोड़ देते हैं, अपराध भी करते रहते हैं, पाप भी करते रहते हैं, मतलब कृष्ण की नाक में दम कर दिया हमने, है नहीं? ऐसे ही है। और कितना टॉलरेट करते हैं, नहीं? अगर कोई शैतान बच्चा होगा पेरेंट्स को कितना टॉलरेट करना पड़ता है। बार बार संकल्प लेते हैं, तोड़ देते हैं कि कृष्णा अब हम सही से चलेंगे, फिर तोड़ देते हैं, फिर हम अच्छी तरह करेंगे, फिर खराब कर देते हैं हम। सो भगवान भी कह रहे हैं क्या है, एक्चुअली बाइबल अगर आप पढ़ोगे ना, ओल्ड टेस्टामेंट, तो वहां पे भगवान ने बोला कि जितने भी तुम जो ट्राइब है, ट्राइब मोजेस, तो सबका भगवान पालन कर रहे थे। भगवान ने मोजेस से कहा चलो अभी तुम रेगिस्तान में चलते रहो और मैं तुम्हारा पालन करूंगा, चिंता मत करो। तो भगवान ने बोला ठीक है, तो तुम्हारे और मेरे बीच में कॉन्ट्रैक्ट होगा, जो मैं तुम्हें कहूंगा तुम फॉलो करोगे टीचिंग्स, और फिर मैं तुम्हारा पालन करूंगा। तुम अगर तुमने टीचिंग्स फॉलो नहीं की तो कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो गया, फिर मैं पालन नहीं करूंगा। तो इन्होंने भगवान ने 10 कमांडमेंट्स दिए, 10 कमांडमेंट्स जो है ना मोजेस को, मैंने कहा फॉलो करो। तो फिर उन्होंने फॉलो किया, फिर धीरे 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 वो करप्ट हो गए, फॉलो करना छोड़ दिया। तो फिर भगवान ने उनको फिर प्रॉब्लम्स दी नहीं, फिर वो प्रॉब्लम्स में आए, फिर उनको होश आया, फिर उन्होंने कहा नहीं नहीं भगवान अब हम ऐसा नहीं करेंगे। फिर भगवान ने कहा चलो फिर से कॉन्ट्रैक्ट बना लेते हैं। फिर से उन्होंने गड़बड़ कर दी, फिर से भगवान ने प्रॉब्लम दी, फिर से उनको होश आया, फिर कॉन्ट्रैक्ट आ गया, फिर से प्रॉब्लम आई, फिर से होश आया। और फिर एंड में भगवान ने कहा मोजेस से, मोजेस भैया मुझे तुमसे कोई लेना देना नहीं, तुम्हारे लोगों ने मेरे नाक में दम कर दिया है, बार बार तोड़ते रहे, तो तुम चले जाओ यहां से। Finally he did like that. So कभी कभी भगवान पालन करते हैं रस दे के भी, कभी कभी भगवान पालन करते हैं लात मार के भी, नहीं प्रॉब्लम्स दे के भी भगवान पालन करते हैं। क्योंकि अगर हमारी लाइफ में प्रॉब्लम्स नहीं आएंगी ना तो फिर हम सीरियस भी नहीं होंगे, है नहीं। तो लातों के भूत दोनों से पालन होता है ना, साम दान दंड भेद। राजा तो ऐसे ही करता है। सो भी या तो आप उनको समझा दो, मान लो, या फिर लात मारो। सो कभी कभी कृष्णा हमारा पालन करते हैं हमारा फॉल डाउन कराकर, वो भी पालन होता है। क्योंकि हम कुछ गड़बड़ करते हैं तो फिर हमारी भक्ति चौपट हो जाती है, और भगवान रोकेंगे नहीं, रोक तो सकते ही है ना, वो तो कुछ भी कर सकते हैं, वो तो बहुत इंटेलिजेंट है, वो रोक देंगे। भैया आप बाहर गए, आपका मन किया बाहर खाने का, भगवान नहीं रोकेंगे, आपका फॉल डाउन होने देंगे, खा लो, बल्कि और प्रेरणा दे देंगे, खाओ और खाओ। <laughs> ओके नहीं नहीं नहीं, मैंने क्लास में सुना है कृष्ण ही बोलेंगे खाओ। <laughs> तो अब कृष्ण ही बोल रहे हैं तो कैसे रोक लोगे आप रोक ही नहीं पाओगे। तो कृष्ण ही प्रेरित कर देंगे आपको फॉल डाउन करने के लिए। क्यों? क्योंकि उसके कई कारण हो सकते हैं। क्योंकि जिससे आपका फॉल डाउन हो, फिर आपको पता लगे कि मैं अभी तक अपनी शक्ति से आगे नहीं बढ़ रहा था। नहीं, जैसे अर्जुन के साथ किया ना भगवान ने, जब युद्ध खत्म हो गया तो क्या किया भगवान ने, सारी अर्जुन की शक्ति पता है ना, जब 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 कृष्ण भगवान ने कहा अर्जुन को कि भी सारी रानियों को लेके चले जाओ वृंदावन और यहाँ पे बाढ़ आने वाली है, हम लोग जा रहे हैं प्रभास क्षेत्र, कृष्णा बलराम सब लोग यदु को। तो कृष्णा जब अर्जुन बीच में जा रहा था सारी रानियों को लेकर, तो कुछ डाकू आ गए और डाकू ने कहा कि मैं वापस करो। अर्जुन ने कहा क्या नॉनसेंस, मैंने महाभारत में योद्धाओं को मार दिया, महारथियों को, मेरा गांडीव है, तुम तो क्या 4-5 डाकू हो। तो डाकुओं ने आया, उन्होंने वो अर्जुन प्रत्यंचा भी नहीं चढ़ा पाया, उन्होंने लेके गांडी वांडी तोड़ा, उसको बांधा बूंदा और रानियों को अपहरण करके ले गए। It was like that. तो अर्जुन रो रहा था, ये क्या हो गया मेरे साथ, मैं वही सव्यसाची हूँ, मैं वही अर्जुन हूँ, मैं तो बिल्कुल 4 डाकुओं से हार गया। सो भगवान ने अर्जुन की सारी शक्ति छीन ली थी। ये समझाने के लिए अर्जुन को, अर्जुन तुमने जो लड़ाई की है उसमें जो तुम्हें विजय मिली है वो मेरी वजह से मिली है, मैं बलवानों का बल मैं हूं। तो कभी कभी जब हमें अहंकार आ जाता है ना, तो भगवान हमारा फॉल डाउन करा देते हैं। सो कभी कभी जब हमारे अंदर इच्छाएं होती हैं भोग करने की, तो हमें दिखाने के लिए कि हमारे अंदर भोग की इच्छाएं फॉल डाउन होने देते हैं हमारा, देखिए हमें लगता नहीं है। कभी कभी जब हम भगवान की भक्ति नहीं करते अच्छी तरह और फिर भी खुश होते हैं, फिर भी सबको अच्छा चल रहा होता है ना, भक्ति नहीं कर रहे होते फिर भी हम सेटल्ड होते हैं, तो हमें अनसेटल करने के लिए भगवान हमारा फॉल डाउन होने देते हैं। भैया ये तो बिना भक्ति के सेटल हो रहा है, ये तो गड़बड़ हो गई, इसको सेटल थोड़े ना होने दूंगा बिना भक्ति के, इसको पता ही नहीं है, भूल गया कि भक्ति के बिना सेटल होता ही नहीं, फिर से भूल गया है। जैसे वो नहीं भूल गया था क्या रामायण में कौन था वो, बाली, सुग्रीव। सुग्रीव को राम भगवान ने बोला था ना कि मेरी मदद करनी है, तो चतुर्मास से आ गए तो सुग्रीव अपना आराम से ऐश कर रहा है। सुग्रीव फिर 4 महीने के बाद भूल भी गया कि राम भगवान की मदद करनी है, अपना मस्ती मस्त हो गया वो। तो राम भगवान ने लक्ष्मण को भैया जाओ भैया उसका थोड़ा होश ठिकाने लाओ। तो ऐसे ही भगवान फॉल डाउन हो जाते हैं जब हम आराम से मंदिर में सेटल हो जाते हैं ना, मटिया बन जाते हैं, या थोड़ा बहुत भक्ति चल रही होती है, ठीक है चलो अच्छा है। जब सतोगुण में आ जाओगे ना तो थोड़ा अच्छा हो जाएगा लाइफ। तो सतोगुण को आप निर्गुण अवस्था से कंफ्यूज कर जाओगे, ऐसा लगेगा सतोगुण ही हम फाइनल डेस्टिनेशन है, गति वही डेस्टिनेशन है, सतोगुण डेस्टिनेशन नहीं है। तो फिर भगवान धीरे धीरे कुछ ना कुछ फिर हमें होश में लाते हैं, भैया होश में लाओ इसको किसी तरह। तो भगवान की अपनी टेक्निक्स हैं। तो इस तरह भगवान भरता है। जैसे माँ अपने बच्चे को प्रेम भी करती है, थप्पड़ भी मारती है उसका पालन पोषण करने के लिए ना, उसी प्रकार भगवान भी कभी कभी हमें उपदेश भी देते हैं, रस भी देते हैं भक्ति का, कभी कभी थप्पड़ भी मारते हैं, कभी कभी आगे भी बढ़ाते हैं, कभी कभी पीछे धक्का भी दे देते हैं, फॉल डाउन भी आता है, फॉल डाउन यहाँ होने देते हैं। तो हमें क्या करना है, हमें हमारी तरफ से हमें क्या करना है, हमारी तरफ से हमें भगवान के मैसेजेस समझने हैं, झगड़ते नहीं रहना सिचुएशन से। हाँ फॉल डाउन हो गया, मैं क्या करूं, अब क्या होगा, हाँ अब मैं आगे बढ़ रहा हूं, अब क्या करूं। नहीं, उसके पीछे भगवान हमें कुछ संदेश देना चाहते हैं, उसको फिर डिकोड करने की कोशिश करो, उसको समझने की कोशिश करो कि भाई क्यों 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 मेरा फॉल डाउन हुआ, क्यों ऐसा क्यों हुआ। ओके, शायद मैं ध्यान नहीं दे रहा अपनी भक्ति पे, इसलिए भगवान कुछ मैसेज दे रहे हैं। नहीं, माँ के थप्पड़ में कुछ मैसेज होता है नहीं होता है? होता नहीं होता है। एक दुश्मन थप्पड़ मारेगा तो कोई मैसेज नहीं, वो तो पीटने के लिए मार रहा है। माँ जब थप्पड़ मारेगी तो उसके पीछे मैसेज है, पढ़ ले, बोलेगी नहीं, सीधा थप्पड़ पड़ेगा चाटा, बच्चा किताब खोल के बैठ जाएगा, है नहीं? आपको कहेगा भैया इसने बोला तो नहीं किताब खोलने को, थप्पड़ ही तो पड़ा है। मगर उसको डिकोड करना आता है थप्पड़। या कभी कभी फादर कहेंगे चुप, वो अपने रूम में जाके बैठ जाएगा आराम से। अब वो कुछ बोला तो नहीं उन्होंने, या चुप कभी नहीं, कभी कभी हड़काते नहीं है, कभी कभी बोलते अबे, वो भाग भाग गया अपने रूम में, बैठ गया अपने आराम से किताब खोल के। सो वो ऐसे भगवान भी कभी प्रॉब्लम कराते हैं तो हमें समझना चाहिए क्या बता रहे हैं। अबे चैंटिंग कर ले शुरू, सीरियस हो जा, साधना में नीचे हो गया है तू, भ्रम में मंदिर में बैठ के ही माया में पड़ गया, कंफर्टेबल हो गया। सो किसी तरह इस तरह कृष्ण कह रहे हैं मैं भरता हूं, गतिर भरता। जब गति हम भूल लाते हैं तो भगवान फिर हमारा पालन करते हैं। भगवान पालन करते हैं कि हम गति की तरफ हमेशा अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ते रहे, या बातों से माने चाहे लातों से माने। इसलिए दोनों शब्द साथ में, गतिर भरता, देख रहे हो, साथ में दिया भगवान ने। ओके, फिर उसके बाद भगवान कौन है? प्रभु। प्रभु कौन है? प्रभुपाद लिख रहे हैं यहां पर, कृष्ण परम शासक हैं, क्योंकि सब कुछ उन्हीं का है, उन्हीं की शक्ति पर आश्रित है। भगवान प्रभु है। प्रभु मतलब होता है नियामक, कंट्रोलर। सो कृष्ण अपने भक्तों की लाइफ पर्सनली कंट्रोल कर रहे होते हैं। जिनकी गति फिक्स्ड है, जो गति जिनका गोल फिक्स्ड है, जो जिनके हृदय में कपट नहीं है। हमें बाहर से दिखा रहे हैं गोल कृष्ण, अंदर से कुछ और गोल है उनका, तो चलो अलग डिपार्टमेंट है उनके लिए। मगर जिनका गोल फिक्स्ड है उनको भगवान स्वयं कंट्रोल करने लगते हैं। उनको उस भगवान स्वयं, जैसे एक घड़े को व्यक्ति क्या कहते हैं वो कुम्हार घटता है, उसी प्रकार भगवान अपने भक्त का जीवन स्वयं घटते हैं। ये एक्चुअली शब्द विष्णु सहस्रनाम में भी आ रहे हैं, सारे सब विष्णु के नाम है, विष्णु सहस्रनाम है प्रभु।
गतिर भर्ता प्रभु साक्षी, एक्चुअली ऑलमोस्ट ऐसे ही है विष्णु सहस्त्रनाम में। प्रभु हैं, कंट्रोल करते हैं, और मगर वो कंट्रोल प्रेम से करते हैं, नहीं मतलब हिटलर की तरह कंट्रोल नहीं कर रहे कि करना पड़ेगा वरना ऐसे हो जाएगा। प्रेम से। जो भक्त कंट्रोल होना चाहते हैं उनको मजा आता है, जो भक्त कंट्रोल होना नहीं चाहते उनको फिर प्रॉब्लम होती है, उनको थोड़ा दुख होता है, नहीं, क्योंकि भगवान तो कंट्रोल करेंगे मगर वो होना नहीं चाहता, तो फिर भगवान को कुछ प्लान बनाना पड़ता है नहीं, उसको अपने अंदर लाने, अपने कंट्रोल में लाने के लिए। जो आधा पौना कंट्रोल होना चाहते हैं उनके लिए प्लान बनाते हैं, जो भोगी लोग कंट्रोल होना ही नहीं चाहते उनको फिर मृत्यु से कंट्रोल करते हैं। ठीक है, okay good, die now. So actually control होने में मजा आना चाहिए, नहीं? That's idea. Actually reality तो वो है, हम कंट्रोल के बाहर जाने में मजा आता है। अभी अभी हम उल्टे हैं, नहीं, हमें इंडिपेंडेंट रहने में मजा आता है। मगर डिवोटी कृष्ण से कहते हैं, कृष्ण जैसे प्रभुपाद ने नहीं बोला कृष्ण को कि Krishna please make me dance, I am a puppet, make me dance birth after birth. क्योंकि ये सिंपल है, जैसे मान लीजिए एक बॉयफ्रेंड को कंट्रोल होने में मजा आता है, नहीं आता है गर्लफ्रेंड के साथ, ही इंजॉयज, है नहीं? अब कोई पूछेगा यार तुम कंट्रोल क्यों हो रहे हो, तुम क्यों उसकी बात मान रहे हो गर्लफ्रेंड की? वो कह रही है दिला दो तो दिला दो, घुमाने ले जाओ तो घुमाने ले जाओ, ऐसा क्यों है? और कोई है? और कौन है? सो उसको मजा आ रहा है कंट्रोल होने में, नहीं है, होता है नहीं होता है? क्यों मजा आ रहा है? क्योंकि प्रेम से। एक पिता को भी बच्चे से कंट्रोल होने में मजा आता है। प्रभुपाद कह रहे हैं कि, प्रभुपाद अपने लेक्चर में कह रहे हैं कि पता नहीं कौन था, एक व्यक्ति प्राइम मिनिस्टर से मिलने गया तो उसने कहा कि भी वेट करो, उसके सेक्रेटरी ने, तो वेट करता रहा करता रहा करता, प्राइम मिनिस्टर आया ही नहीं मिलने, बहुत बड़ा आदमी था। सो वो वेट करता रहा, आया ही नहीं। तो उसने कहा क्या हो रहा है भाई, क्यों नहीं आया? सेक्रेटरी कह रहा है 5 मिनट 5 मिनट 5 मिनट, 1 घंटा हो गया। तो उसने फिर जाके छुपके से आके देखा क्या कर रहा है, तो वो घोड़ा बना हुआ था, उसका पोता उसकी पीठ पर चढ़ा हुआ था, और वो पोता कह रहा था चल उधर मोड़, तो वो उधर मुड़ रहा है, उधर मुड़ रहा है। सो अब वो कंट्रोल हो रहा है बच्चे से, बट उस कंट्रोल में उसको मजा आ रहा है, नहीं आ रहा है? कृष्ण भी कंट्रोल हो रहे हैं वृंदावन में गोपियों से, नंद बाबा से। नंद बाबा कह रहे हैं कृष्णा चप्पल उठा के लाओ, कृष्णा चप्पल उठा के ला रहे हैं। गोपियां कह रही हैं stand up Krishna, stand up, sit down, sit down, dance dance. So ये प्रेम है। प्रेम की शुरुआत है कि हमें अच्छा लगने लगे कंट्रोल होने में। अगर आपको ये अच्छा नहीं लग रहा तो प्रेम कभी नहीं मिल सकता। वो फाउंडेशन है। इसलिए भगवान कह रहे हैं वैष्णव सेवा करो, क्योंकि वैष्णव सेवा में कंट्रोल होना पड़ता है ना उनके, ये जो वो कह रहे हैं करना पड़ता है। इसलिए प्रभुपाद ने कहा, प्रभुपाद कह रहे थे कि जो स्पिरिचुअल मास्टर की बात नहीं मानता, चाहे वो सही भी कर रहा हो, तब भी वो क्या है, तब भी वो माया में।
तभी माया में। तभी तो भक्ति सिद्धांत ने बोला कि भी जो वृंदावन में बैठे हैं वो सब माया में है। अब वृंदावन में बैठना माया में वो किसी ने सुना ही नहीं था। मैंने कहा भाई अपनी फिलोसफी बोलो यार, है वृंदावन में बैठ के भजन कर रहे हैं लोग और ये कह रहे हैं माया में, क्योंकि वो समझ गए कि प्रेम की शुरुआत किससे होती है। प्रेम की शुरुआत है कि कंट्रोल होने में मजा आने लगे। सो जितने भी वृंदावन में बैठे हैं उनको मजा ही नहीं आ रहा था भगवान की बात सुनने में। Chaitanya Mahaprabhu ने का क्या आदेश है कि भैया वृंदावन में मत बैठो। उसका मतलब वही है, जा रहे देखो तारे खाओ कृष्णा उपदेश, वृंदावन में मत बैठो, बाहर जाओ और प्रचार करो। सो अब प्रॉब्लम ये है कि आप किसी भी रिलेशनशिप में देखो, एक लड़का लड़की मिलते हैं तो उनमें रिलेशनशिप डीप कैसे होता है? कैसे होता है? जब लड़की लड़के की बात मानेगी तो लड़का लड़की की बात मानेगा, तभी तो फिर उनमें डीप होगा रिलेशनशिप। अगर वो अपना कर रही है, वो अपना कर रहा है, तो यार रिलेशनशिप नहीं चल रहा हमारा, नहीं तो अपनी झाड़ती रहती है, वो कहेगा मेरा अपना आइडिया है, नहीं चलेगा ना। So you have to accept, you have to accept. Husband wife में भी रिलेशनशिप क्यों चलता है? क्योंकि वो मान लेते हैं अल्टीमेटली, नहीं चलो ठीक है यार जो करना कर लो। फिर कभी कभी वाइफ कहती है चलो भी आपकी बात मान लेती हूँ, एक दूसरे की बात मानते हैं। Is it? ऐसी भगवान के साथ है। अगर हम भगवान और भगवान के भक्तों की बात मानना शुरू करेंगे तब हमारा संबंध बढ़ता रहेगा, डीप हो जाएगा। अगर हमें मजा आएगा, कृष्णा आप मुझे कंट्रोल कर रहे हैं, मुझे इतना मजा आ रहा है और कंट्रोल कीजिए, तब प्रेम है 100% मजा आ रहा है कंट्रोल होने में, 100% आप भगवान की उंगलियों पर नाच रहे हो, है नहीं? होता है नहीं होता है? That's love, that's love. You are enjoying that, you are enjoying that bondage actually, ultimately ये वो हृदय ग्रंथि को आप एंजॉय करने लगे हो। अब आप वहां एंजॉय कर लो हृदय ग्रंथि को तो आप फंस गए, और यहां पे अगर हृदय ग्रंथि को एंजॉय करने लगे तो बहुत टाइट हो जाएगी। सो इसलिए भगवान कह रहे हैं प्रभु, मैं प्रभु हूं। हमें रिकॉग्नाइज करना है कि भगवान प्रभु हैं और प्रभु को प्रभु के रूप में ही स्वीकार करना है। सो भगवान जो कह रहे हैं हमें एज it is follow करना है। हम भगवान की एक भी बात को मना नहीं कर सकते, क्योंकि हम मना करेंगे तो हमारे रिलेशनशिप में क्रैक आएगा। और आफ्टर ऑल संबंधी तो सब कुछ है भगवान से, और क्या है, मतलब what else do you want. और कुछ दिखाई थोड़ा ना दे रहे हैं आप, कुछ आसमान से तारे थोड़ा ना टूट रहे हैं।
और कौन है कृष्णा? साक्षी। कृष्णा कह रहे हैं मैं साक्षी हूं। साक्षी मतलब होता है साक्षात इक्षति इति साक्षी, जो साक्षात देखते हैं वो साक्षी है। अंदर बैठ के देखते रहते हैं, भैया ये मुझे प्रभु मान रहे हैं नहीं मान रहे हैं, मुंह से तो नहीं बोल रहा हे प्रभु आनंद आता ज्ञान हमको दीजिए। जब ज्ञान आता है तो मुझे नहीं चाहिए, मेरे अपने आइडिया हैं। सो वो सब स्कैन करते रहते हैं अंदर से, और हर चीज याद रखेंगे वो, आप भूल जाओगे वो याद रखेंगे। इसलिए बहुत ध्यान से सोचना चाहिए, क्योंकि आप तो भूल जाओगे चलो अभी, मगर भगवान को याद रहेगा इसने 2 साल पहले इच्छा की थी पिज्जा खाने की, अब पिज्जा सामने आ गया तथास्तु, आपका मन करने लगेगा अचानक से पिज्जा खाने का, बिल्कुल मन नहीं कर रहा एक सेकंड पहले, एक सेकंड पहले आप एट्थ गोस्वामी हो और एक सेकंड बाद आई ये क्या हो गया, मैं तो सोच भी नहीं रहा था पिज्जा के बारे में, मतलब कुछ था भी नहीं, और कितनी बार मैंने पिज्जा देखा मन नहीं कर रहा था, अब अचानक से देख के अचानक से मन कर गया, तो वो क्यों कर रहा है, हमने तो नहीं किया ना। तो परमात्मा ने नोट किया था 2 साल पहले कि इसने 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 इच्छा की थी और अब ये टाइम बिल्कुल आ गया है इसको पिज्जा खिलाने का, तो उन्होंने तथास्तु कर दिया। चलो फिर रोक नहीं सकते आप, जिसको भगवान तथास्तु कर दे उसको क्या रोकोगे आप, फिर रोक नहीं सकते आप। सो इसलिए बहुत केयरफुल, साक्षी, भगवान सब कुछ देख रहे हैं, बहुत ध्यान से सोचना पड़ता है। पहले तो ध्यान रखना पड़ेगा कि वो अंदर है, यही भूल रहा होगा पहले तो। और वो कैसे पता लगेगा कि भगवान अंदर बैठ के देख रहे हैं? वो भगवान के नाम से पता लगेगा। जैसे जैसे नाम लोगे ना भगवान का, ऐसे ऐसे भगवान के नाम से अंदर अंधेरा हट जाएगा और रोशनी हो जाएगी। नहीं, तेषाम एवानुकंपार्थम अहम अज्ञानम जमतमा, भगवान नाम के रूप में जाएंगे और सारा अंधेरा हटा देंगे। जब अंधेरा हटेगा तो हमें दिखाई देने लगेगा मैं आत्मा हूं और मेरे साथ कौन बैठा है, मेरे साक्षी बैठे हैं। फिर आपको याद रहेगा, फिर आप ध्यान से सोचोगे, ध्यान से देखोगे। एक्चुअली पता है कि हम सोचते हैं कि हम देख रहे हैं, वो अहंकार है एक्चुअली। मगर इसका मतलब ही नहीं कि हम नहीं देख रहे, वो अफीमची है। तो ऐसा भी नहीं कि हम ही देख रहे हैं, मगर अहंकार यह है कि केवल मैं ही देख रहा हूं। अहंकार इसको कहते हैं। एक ज्ञानी व्यक्ति को पता है कि मैं भी देख रहा हूं और कौन भी देख रहा है, और भगवान भी देख रहे हैं। एक्चुअली भगवान की कृपा से ही मैं देख पा रहा हूं।
ये और हायर लेवल है। फर्स्ट लेवल है कि मैं भी देख रहा हूं, भगवान भी देख रहे हैं। सेकंड लेवल है कि भगवान की कृपा से मैं देख पा रहा हूं, प्रभुपाद भागवत में लिख रहे हैं। थर्ड लेवल है और अनुभव में बढ़ जाओगे तो आपको पता लग जाएगा कि भगवान पहले देख रहे हैं फिर मैं देख रहा हूं। भगवान नहीं देखेंगे तो मुझे कुछ दिखाई नहीं देगा। जब और रियलाइजेशन आ जाएगी, जैसे सूरज नहीं होगा तो कुछ दिखाई नहीं देगा, नहीं तो सूरज की कृपा से तो हम देख पा रहे हैं। पहले सूरज देखता है फिर हम देखते हैं, पहले लाइट देखती है फिर हम देखते हैं, नहीं बिना लाइट के कैसे दिखाई देगा। सो और हायर रियलाइजेशन है। और हाईएस्ट रियलाइजेशन है कि आपको समझ आ जाएगा कि एक्चुअली मुझे वो देखना चाहिए जो भगवान देखना चाहते हैं, क्योंकि अल्टीमेटली मेरा देखना इंपॉर्टेंट नहीं है, किसका देखना इंपॉर्टेंट है? भगवान का। सो मुझे वो देखना चाहिए जो भगवान देखना चाहते हैं और वो नहीं देखना चाहिए जो भगवान नहीं देखना चाहते, क्योंकि वो मेरे स्वामी है ना, वो देख रहे हैं ना, वो हमारी आंखों से देख रहे हैं, हम भी देख रहे हैं, मगर actually he is more important.
नहीं देखना
जैसे हम गाड़ी में बैठे हो, आपका बच्चा भी है, तो बच्चा कहेगा पापा पापा देखो पहाड़, नहीं खिड़की से देख रहे हैं, नहीं देख रहे पहाड़, पापा भी देख रहे हैं, अरे हाँ पहाड़ है पहाड़ है। तो फादर के लिए किसकी दृष्टि इंपॉर्टेंट है? बच्चे की नहीं। तो बच्चे को दिखाएंगे नहीं पापा, देखो पहाड़, अरे पहाड़ पे पेड़ देख रहे हैं, नहीं देख रहे, और यहाँ फूल देख रहे हैं, नहीं देख रहे, नहीं। तो फादर खुद देख रहे हैं, मगर किसके लिए देख रहे हैं?
बच्चे के लिए।
बच्चे के लिए, उसको दिखाने के लिए देख रहे हैं एक्चुअली। तो ऐसे ही है, वो खिड़की क्या है गाड़ी की, वो हमारी दो खिड़कियां आंखें है नहीं, हम अंदर बैठे हैं, सो हम वो देख रहे हैं, हम भगवान को दिखाने के लिए देखते हैं। एक्चुअली वो हाईएस्ट रियलाइजेशन है, वो तो जड़ भरत और उनकी रियलाइजेशन थी। वो if you can reach there very good, if you can not reach there at least ये तो ध्यान रखो कि भगवान हमारे हृदय में साक्षी है, और ध्यान से सब कुछ करो। और वो नोट कर रहे हैं सब कुछ, सब कुछ उनकी डायरी में नोट है। हो सकता है 10 साल बाद वो इच्छा आ जाए, इसलिए don't mess up with him. So साक्षी और निवासा, निवासा प्रभुपाद क्या लिख रहे हैं? धाम। सो प्रभुपाद कह रहे हैं कि ये सारा हमारा घर, हमारा देश, लोग जहां पर हम रह रहे हैं, सब कुछ कृष्ण का है। निवासा मतलब जहां पे भी हम रह रहे हैं वो भगवान का है। हमारा घर कौन सा है? एक्चुअली हमारा घर क्या है?
बोलो
वो तो ठीक है, अभी यहाँ पे कौन सा घर है? जब हम घर की बात करते हैं क्या समझते हो? शरीर घर है, नहीं? ये पत्थरों का घर तो है ही, ये पृथ्वी तो भगवान की है ही, मगर इस शरीर भी भगवान का ध्यान रखना है। इसलिए डिवोटी अपने शरीर का भी ख्याल रखता है, नहीं? क्योंकि भगवान का है नहीं है, भगवान की चीज भगवान के लिए इस्तेमाल करता है, सिंपल। इसलिए अपने हाथ या भगवान के हाथ भगवान की सेवा में इस्तेमाल करते हैं, अगर ऐसा कह लो तो। अपने हाथ तो कहना पड़ता है, क्योंकि you can't say, आप ये थोड़े ना कहोगे अभी भगवान के हाथ से झाड़ू लगा दे <laughs> ये क्या हो रहा है, मंदिर में ऐसे लोग बोलने लगे तो कोई आगे देखेगा यार ये तो पागल है, है? सो व्यवहारिक रूप से ऐसा बोलना पड़ता है, हाँ भाई अपने हाथ कुछ इस्तेमाल कर यार भगवान की सेवा में। मगर एक्चुअली ऐसा नहीं है, नॉलेजेबल आदमी उसको पता है ऐसा नहीं है। सुन, इसलिए कृष्ण कह रहे निवास, ये मेरी प्रॉपर्टी है ये बॉडी। इसलिए Chaitanya Mahaprabhu ने बोला था ना, सनातन गोस्वामी सुसाइड करना चाहते थे। सनातन गोस्वामी ने कहा मैं सुसाइड कर लूंगा, उनको कुछ डिजीज हो गई थी बॉडी में, तो उन्होंने कहा जीने का फायदा क्या, डिजीज हो गई, मैं सुसाइड कर लेता हूँ। तो महाप्रभु ने कहा क्यों सुसाइड कर रहे हो सनातन, ये शरीर तुम्हारा नहीं है, ये मेरा शरीर है, अभी मुझे इस्तेमाल करना है शरीर को बहुत बड़े बड़े काम करने के लिए। तुम इसलिए सुसाइड करना पाप है, इसलिए पाप है, सबसे बड़ा पाप है, क्योंकि हम अपनी प्रॉपर्टी समझ के इसको खत्म कर रहे हैं ना, मगर हमारी प्रॉपर्टी नहीं है, भगवान की प्रॉपर्टी हम एक्चुअली डिस्ट्रॉय कर रहे हैं। हमारा कोई हक नहीं है कि भगवान की प्रॉपर्टी डिस्ट्रॉय करें। अपनी प्रॉपर्टी डिस्ट्रॉय करनी है वो कर लो, अब डिस्ट्रॉय करना है तो अपनी प्रॉपर्टी करो। हमारी प्रॉपर्टी क्या है? हमारी प्रॉपर्टी सिर्फ एक ही है, हमारा अहंकार, शरीर नहीं।
अहंकार।
अहंकार ही बस हमारी प्रॉपर्टी जो हमने कमाई है अनंत जन्मों से। तो खत्म करना है तो उसको करो, <laughs> बाकी शरीर को क्यों कर रहे हो? शरीर को क्या करना है खत्म, डिस्ट्रॉय that. निवास शरणम, प्रभुपाद लिख रहे हैं यहाँ पर शरणम के बारे में। शरण के लिए कृष्ण परम गंतव्य है। अतः मनुष्य को चाहिए कि अपनी रक्षा, अपने कष्टों के विनाश के लिए कृष्ण की शरण ग्रहण करे। भगवान की शरण ले हम अपनी रक्षा के लिए। किसकी रक्षा करना चाहते हैं हम? अपनी भक्ति की नहीं। भक्त तो अपने भक्ति की रक्षा में इंटरेस्टेड है, बाकी तो उसको पता है भगवान मेंटेन करेंगे। इसलिए हम भगवान की शरण लेते हैं अपनी सेवा की रक्षा के लिए। हम भगवान की सेवा करते हैं सेवा की रक्षा के लिए, ऐसा कह लो। जितनी सेवा करोगे उतनी सेवा की रक्षा होगी, ये रूल है, that's all. क्योंकि सेवा ही सेवा की रक्षा करती है, नहीं?
जिस प्रकार जहर जहर को काटता है, और वो क्या कहते हैं, थॉन और थॉन बाया थॉन, कांटा कांटे को निकालता है, उस प्रकार सेवा ही सेवा की रक्षा करती है। कुछ और नहीं करने की जरूरत है, हाँ मैं सेवा कर रहा हूं, अब मैं बचूंगा कैसे माया से, कुछ और हथकंडे अपनाने की जरूरत नहीं है, नहीं कर पाओगे सेवा की रक्षा। हाँ भाई मैं सेवा कर रहा हूँ, अब माया में पड़ जाऊंगा तो क्या करूं, तो ये प्लान बना लूंगा, ये प्लान बना लूंगा, ये टेक्निक वो टेक्निक, ये मूची वो सूची, ये मडी वो मडी, मडी मडी होता है ना साउथ इंडिया में, सो वो सब जरूरी है। मगर मेन रक्षा कौन करेगा सेवा की? सेवा, जितनी सेवा करोगे उतनी सेवा की रक्षा हो जाएगी, आप नहीं पड़ोगे माया में। बस तरीका यही है, नहीं। और वैसे कॉमन सेंस भी है, ये सिर्फ साइकिल चलाते हो, चलाया ना सबने साइकिल, तो साइकिल चलाने की टेक्निक क्या है
साइकिल चलाना।
बस, और कोई तरीका नहीं है उसका। <laughs> साइकिल आप चलाओगे तो चल जाएगी, और जितनी स्पीड पे चलाओगे उतनी ज्यादा अच्छी चलेगी, नहीं? तभी तो जब नए नए सीखते हैं तो धीरे धीरे करते हैं ना, तो गिर जाते हैं, तो लोग कहते हैं यार बस बैठ के तो पैडल मारते इस, तो स्पीड साइकिल को बैलेंस करती है। You know physics ना, एक्चुअली स्पीड करती है साइकिल को बैलेंस। अगर आप स्लो, आप कितना ही एक्सपर्ट हो, अगर आप स्लो कर दो गिर जाओगे। तो एक्चुअली हमें लग रहा है हम बैलेंस कर रहे हैं, हम नहीं कर रहे, मेन हम बैलेंस करने वाले ना, स्पीड बैलेंस कर रही है साइकिल को। क्योंकि अगर हम बैलेंस करने वाले होते तो बिना चलाए भी हम बैलेंस कर सकते थे। कुछ लोग प्रैक्टिस कर लेते हैं, मगर इन जनरल बिना चलाए आप खड़े हो जाओगे, गिर जाएगी वो। कितने टाइम आप कुछ नहीं कर सकते आप, नहीं। अब कॉम्पिटिशन में होता नहीं वो साइकिलिंग वाले, तो स्लो साइकिलिंग का तो कभी कभी एक जगह भी खड़े हो जाते हैं, नहीं उछल उछल के <laughs> हो जाते हैं, उनको एटलीस्ट उछलना तो पड़ता है, एक जगह खड़े हो जाएंगे गिर जाएंगे वो। तो साइकिल की स्पीड ही साइकिल को चलाती है, साइकिल साइकिल को ही बैलेंस करेगी। You got my point? सबका एक्सपीरियंस है। उसी प्रकार सेवा सेवा को ही बैलेंस करेगी, जितनी सेवा में स्पीड होगी उतनी सेवा बैलेंस हो जाएगी आपकी। स्पीड स्लो कर दोगे, चलो अभी आप सेवा नहीं कर पा रहे, अब तो बहुत सेवा हो गई भैया, अब तो मैं प्रॉब्लम में पड़ रहा हूँ, सेवा कम कर दी, सेवा कम की तो और गए। सो that's सबको जो हम सोचते हैं ना, सब कुछ उल्टा ही चलता है एक्चुअली। <laughs> बेसिकली हमारे आइडियाज सब उल्टे फुलटे बने पड़े हैं, कंफ्यूजन सब हौच पौच भरा पड़ा है माइंड के अंदर। सो अगर कभी आपको अपनी भक्ति बैलेंस, सेवा बैलेंस करनी है तो क्या करना चाहिए? सेवा बढ़ाना चाहिए, कम करना चाहिए?
बढ़ाना।
और बढ़ा दो बल्कि, तो अपने आप बैलेंस हो जाएगा, अपने आप कोई सॉल्यूशन निकल आएगा। कम कर दोगे तो फंस जाओगे, खाली दिमाग और पागल हो जाओगे आप।
छोटा।
सो उल्टा करना चाहिए। शरणम सुहृत, प्रभुपाद फिर क्या कह रहे हैं, कृष्णा कौन कह रहे हैं, मैं क्या हूं? सुहृत। सुहृत पता क्या होता है? प्रभुपाद क्या लिख रहे हैं?
सबको ध्यान रखने वाले।
सुहृत क्या लिख रहे हैं? घनिष्ठ मित्र। अब एक्चुअली मित्र और सुहृत में फर्क होता है। मित्र तो चलो मित्र है, सुहृत मतलब क्या है? घनिष्ठ मित्र। घनिष्ठ मित्र होता है कि मतलब बिना मांगे भी जो मदद करे। मित्र जो है वो तो आपने हेल्प मांगी तो करेगा, नहीं मांगी तो नहीं करेगा। सुहृत होता है कि आपने अप्रार्थित प्रार्थना भी नहीं की तब भी मदद करता है, वो सुहृत है। इसलिए भगवान कह रहे हैं मैं सुहृत हूं, अगर तुम प्रार्थना नहीं भी करोगे ना तब भी मैं तुम्हारी हेल्प करता रहूंगा। तो प्रार्थना नहीं करनी चाहिए क्यों? तो बिना प्रार्थना के भगवान मदद कर रहे हैं तो क्यों नहीं, तो फिर नहीं करनी चाहिए क्या? क्या सॉल्यूशन है इसका?
दोनों साइड से भी है नहीं ना।
ग्रेटिट्यूड होना चाहिए
ग्रेटिट्यूड,
भगवान के लिए होना चाहिए, जो कर रहे हैं उसके लिए हमेशा थैंकफुल होना चाहिए,
thanks कहना अलग है, मगर प्रे करना चाहिए नहीं करना चाहिए?
करनी चाहिए।
करनी चाहिए।
क्यों? भगवान तो सुहृत है, भगवान तो बिना बिना मांगे ही मदद कर देंगे, क्या है उसमें?
अच्छा, भगवान को अच्छा लगेगा ना, भगवान को अच्छा लगेगा।
तो बिना मांगे इतना कर रहे हैं तो सेवा करके तो पता नहीं कहाँ ले जाएंगे हमें।
भगवान तो बिना मांगे मदद करते हैं, मगर हम इसको अनड्यू एडवांटेज नहीं लेना चाहिए। भगवान मैं बैठा हूं, मुझे पता ही मदद करोगे <laughs> ये तो नॉनसेंस हो गया। इसलिए भगवान अपेक्षा करते हैं कि हम भगवान से प्रार्थना करें। मगर एक और रीजन है कि हम प्रार्थना करते हैं। मैंने बताया था कल, हम प्रार्थना इसलिए करते हैं कि भगवान पे पार्शियलिटी का आक्षेप ना लग जाए। क्योंकि अगर भगवान बिना मांगे मदद करेंगे तो सब लोग कहेंगे भगवान आप क्यों मदद कर रहे हो बिना बोले? तो जो असुर है वो कहेंगे आप हमारी तो मदद नहीं कर रहे बिना बोले, उसकी कर रहे हो, देखा पक्षपाती हो।
इसकी कर दी।
इसलिए डिवोटी सोचते चलो भी मैं मांग ही लेता हूं, और फिर जब मांग लूंगा तो फिर उसके बाद अगर वो कहेंगे हमारी भी मदद करे तो भगवान कहेंगे उसने मांगा था इसलिए मदद की, तुम मांगते नहीं, तुम असुर हो। So that's the idea. So devotee हमेशा भगवान के बारे में सोच रहा है, अपने बारे में नहीं सोचता, इसलिए प्रार्थना भी करता है डिवोटी। तो सुहृत है और बिना मांगे मदद भी करते हैं, बिना मांगे पनिशमेंट भी देते हैं, नहीं वो भी तो करते हैं। इसलिए भी प्रार्थना की जरूरत है। जब पिटोगे तो प्रार्थना करनी पड़ती नहीं पड़ती, भगवान माफ कर दीजिए अब आगे से नहीं करेंगे, वो भी जरूरी है, वो एक पार्ट है प्रार्थना का, अदरवाइज क्या है। सो सुहृत प्रभव प्रलय स्थानम, कृष्ण कह रहे हैं कि मैं ही प्रभवा हूं, प्रलय स्थानम, मैं ही सृष्टि करता, संहार करता और स्थिति करता हूं, मैं ही तीनों, प्रभव प्रलय स्थानम। तो इस संसार की सृष्टि, इस संसार का पालन, इस संसार का संहार कौन करते हैं? कृष्ण। हमारे भी संसार की सृष्टि कौन करते हैं? कृष्ण। भोगियों के संसार की सृष्टि कौन करता है? कृष्ण ही तो करते हैं। इच्छा उनकी होती है, सृष्टि भगवान करते हैं। भी तुम्हें अपना एम्पायर चाहिए तो लो, मैं बना कर देता हूं। और उसका एम्पायर डिस्ट्रॉय भी कौन करते हैं?
कृष्ण
जब उसके एग्जॉस्ट आते पुण्य तो भगवान प्रलय कर देते हैं।
और ये तो बाहर की दुनिया है, अंदर की दुनिया की भी सृष्टि भगवान करते हैं। परमात्मा सपने बनाते नहीं बनाते, उनका भी प्रभाव होता है, प्रलय होता है, स्थिति करते हैं, हमें एंजॉय कराते हैं ड्रीम्स में, वो भी परमात्मा ही करा रहे हैं। और भक्तों के जीवन में भी भगवान सेवा की सृष्टि करते हैं। सेवा देते नहीं देते भगवान? सेवा किसने बनाई है? भगवान ने तो बनाई है। भगवान ने कहा कलयुग में परम सेवा है मेरा नाम लेना। ये आइडिया किसने किया है? किसने क्रिएट किया? भगवान ने। प्रभुपाद ने बोला कि भी बुक डिस्ट्रीब्यूशन करो, ये आइडिया किसने क्रिएट किया? भगवान ने। प्रभुपाद को इंस्पिरेशन दी। तो भगवान सेवा क्रिएट करते हैं, सेवा की सृष्टि करते हैं, और फिर सेवा का पालन भी करते हैं, सेवा करने के लिए आइडियाज भी देते हैं फिर कैसे करना है। और फिर अगर आप बेवकूफी करोगे, अपराध करोगे, तो सेवा का प्रलय भी भगवान कर देंगे, आपकी छीन लेंगे, चलो अभी दे दो, अभी तुम क्वालिफाइड नहीं हो, अभी दे दो, बाद में दूंगा जब तुम क्वालिफाइड बन जाओगे। निधानम बीजम अव्ययम। निधानम मतलब आश्रय, निधान मतलब आश्रय होता है, विश्राम स्थान। निधानम धा, धा मतलब धारण, निधानम मतलब आश्रय। तो कृष्ण कह रहे हैं मैं ही सबका निधान हूं, क्योंकि भगवान हमारे परम पिता है, उनसे बढ़कर कोई मित्र नहीं हो सकता। ठीक है, विश्राम स्थल है, विश्राम, निधान मतलब विश्राम, निधान मतलब एक्चुअली शेल्टर, शेल्टर है भगवान। सो भगवान तो आश्रय देने को तैयार है, और भगवान बहुत एंथुजियास्टिक है कि जल्दी से मेरा आश्रय ले ले, मेरे गोलोक आ जाए। और भगवान प्लानिंग करते रहते हैं, कोशिश करते रहते हैं, कई जन्मों से कोशिश कर रहे हैं लोग। और मतलब you can imagine, you know, हम इतने स्मार्ट हैं कि कई जन्मों से हम <laughs> भगवान की कोशिश फेल कर दी, भगवान को ही फेल कर डाला। बड़ी अजीब सी बात है यार, भगवान कभी फेल नहीं होते, मगर क्योंकि हमारी स्वतंत्र इच्छा है ना, इसलिए भगवान इंटरफेयर भी नहीं करते। स्वतंत्र इच्छा लेके फिर हम, भगवान तो प्लान्स बनाते रहते हैं, मगर भगवान के प्लान्स को हम खराब करते रहते हैं बार बार, है नहीं? भगवान प्लान बनाते हैं, चलो अभी इसको डिवोटी से मिलवा दो, फिर इंस्ट्रक्शन मिल जाती है, फिर हमारे अपने प्लान होता है, टाइम नहीं चले जाते हैं। सो भगवान के प्लान्स को हम अपनी फ्री will use करके फेल करते रहते हैं, करते रहते हैं, करते रहते हैं, करते रहते हैं, करते, बस यही चल रहा है हमारा। बीजम अव्ययम, कृष्णा कह रहे हैं कि मैं ही सारे कारणों का कारण हूं, शाश्वत कारण हूं, मैं ही सारे कारणों का कारण हूं। सो इस संसार में पुण्य हो रहा है उसका कारण मैं हूं, पाप हो रहा है उसका कारण भी मैं हूं, सब कारणों का कारण मैं हूं। तुम भक्ति में आगे बढ़ रहे हो उसका कारण मैं हूं, तुम भक्ति में पीछे जा रहे हो उसका कारण मैं ही हूं।
नहीं। नहीं।
मगर पीछे जाने का श्रेय तुम्हारा है, कारण मैं हूं। तभी कृष्ण कह रहे हैं कारणों का कारण हूं, तुम भी कारण हो उसमें पीछे जाने में, तुम भी कारण हो, मगर मैं उस कारण का भी कारण हूं। तुम कारण क्योंकि तुमने इच्छा की, मैं कारण हूं क्योंकि मैंने तुम्हारी इच्छा पूरी की है, मगर तुमने इच्छा की इसलिए रिस्पॉन्सिबल तुम हो। जो इमीडिएट कारण है वही रिस्पॉन्सिबल होगा, नहीं उसी को पकड़ते हैं ना। जैसे चोरी की उसी को पकड़ेंगे, वो कहेगा नहीं नहीं यार मुझे तो उसने बोला था। अब भैया वो कोई एविडेंस नहीं है, तुझे पकड़ेंगे हम, हमें क्या पता, हो सकता है उसने प्लान बना के दिया पूरा बॉस ने, ये तो प्यांदा है, अब पकड़ा वो हो गया, तो बॉस को थोड़ा ना पकड़ते हैं, उसको एविडेंस ही नहीं है, एविडेंस तो उसके लिए है ना। तो ऐसे ही हमने इच्छा की, मगर प्लान भगवान ने बना के दिया, मगर पकड़ा तो वो गया है अभी, तो उसको सजा मिलेगी, भगवान को थोड़ा ना, वो तो रिस्पॉन्सिबल थोड़ा ना, वो एविडेंस ही नहीं है, कर लो कुछ भी कर लो। इसलिए कृष्ण कह रहे हैं मैं कारणों का कारण हूं। कॉज सिर्फ कारण नहीं कह रहे, this is very important. कारणों का कारण, इसमें फिलोसॉफी है कारणों का कारण। सो ये समझना चाहिए। डिवोटी को पता है कि भगवान का इनविजिबल हैंड है सबके पीछे, इनविजिबल है इसलिए पकड़े नहीं जाते, पकड़े हम जाते हैं, हम ही विजिबल होते हैं हर सीन में। सो इनविजिबल हैंड है। So that's about Krishna. कितना अच्छा श्लोक है नहीं? एक्चुअली आप याद कर सकते हो, भगवान अपने बारे में बता रहे हैं, भगवान अपने प्रेम से अपने भक्तों को अपने बारे में बता रहे हैं, देखो मैं ऐसे ऐसे हूं, मुझे समझने की कोशिश करो और मुझसे प्रेम करो। Hare Krishna. Srila Prabhupada की जय। कुछ पूछना कुछ कहना?
वृंदावन में कुछ डिवोट, आप जैसे कह रहे थे कि वृंदावन में बैठे रहते हैं एंड तो उसमें कुछ डिवोटीज एक्चुअली है ना कि मैं वृंदावन से बाहर जाते ही अपनी इच्छाएं कंट्रोल नहीं कर पाता, लेकिन वृंदावन में मैं जब तक रहता हूँ तो थोड़ा एनवायरनमेंट का असर और ये इसके कारण रुका रहता हूँ। तो
ठीक है, but you know what the idea is, भगवान कह रहे हैं सेवा ही सेवा की रक्षा करेगी। वो कुछ जुगाड़ हो सकता है थोड़े टाइम के लिए, काम कर रहा है, मना नहीं कर रहे, काम नहीं कर रहा, मगर जुगाड़ है, जुगाड़ पूरे टाइम नहीं चलता, उसका फॉल डाउन हो जाएगा एक टाइम पे, कुछ नहीं कर पाएगा, फुल प्रूफ मेथड नहीं है वो। सो ठीक है, शास्त्रों में दिया वृंदावन में बैठना and that's okay, but it will not work for long. If we don't follow what is said by our parampara, वो जो सेवा एक्सपेक्टेड है अगर वो नहीं करेंगे तो फिर फॉल डाउन हो गई। अभी आप कंपनी में जो आप करना है आप वो नहीं कर रहे, आप कुछ और कर रहे हो, सही भी कर रहे हो, फायर।
गोल अचीव नहीं हुआ।
भैया आपने उसने कहा भी मैंने तो प्रॉफिट कराया है, भाई तूने प्रॉफिट किया है मगर कंपनी का गोल कुछ और था, वो तो नहीं हुआ ना। ठीक है प्रॉफिट हो गया, मुझे पता है प्रॉफिट हुआ है, मगर फायदा क्या हुआ मुझे तो, उसको तो फायदा नहीं हुआ, बॉस को नहीं, आप तो कंपनी वाले हो नहीं।
हाँ, ऐसी
ऐसे होता है नहीं होता है? ऐसे कृष्णा भी कहेंगे ठीक है तुम वहां पे बैठे हो, फायदा हो गया तुम्हें, मगर मुझे क्या फायदा हुआ है?
हम्म।
मैं तो चाहता हूं पूरे संसार में धर्म की स्थापना हो, भगवान लोगों को भक्ति मिले, मेरा मिशन है, और तेरे तूने अपना मिशन बना लिया। <laughs> तो ठीक है अपना मिशन बनाना है तो अपने मारा हो, तुम्हें फायदा हो रहा है, मैं आर्ग्यू नहीं कर रहा तुम्हें फायदा नहीं हो रहा। आर्ग्यूमेंट ये नहीं है, आर्ग्यूमेंट ये है कि मिशन किसका पूरा हो रहा है। सो अगर हम भगवान का मिशन पूरा करेंगे, हो सकता है कुछ तकलीफ हो, हो सकता है तकलीफ, जैसे अर्जुन को तकलीफ नहीं हो रही थी भगवान का मिशन पूरा करने में भी, इसको मारो इसको मारो, गुरु को मार दो, मतलब बट अल्टीमेटली हम विनर होंगे, अल्टीमेटली हम विनर होंगे।
अच्छा,
उतार चढ़ाव आएगा, क्योंकि भगवान का मिशन तो मुश्किल होगा ना, आपका मिशन तो बहुत इजी होगा, छोटा सा होगा बस 10 साल का, भगवान का मिशन है हजारों साल का, तो फिर उसमें बहुत सारी चीजें होती हैं, ऊपर नीचे आते हैं, मगर अल्टीमेटली अगर भगवान के मिशन में पार्टिसिपेट करेंगे तो भगवान रिस्पॉन्सिबल है फिर आपके लिए, नहीं जैसे बॉस रिस्पॉन्सिबल होता है, नहीं होता है, फिर चाहे आप डूब भी जाओ वो हाथ पकड़ के निकाल लेंगे, रिस्पॉन्सिबिलिटी उनकी है ना, वो बैकअप करेंगे।
बैकअप करेंगे।
अपना मिशन है, डूब गए तो डूब गए, खत्म, finish, black hole. So don't be disturb. अगर भगवान के मिशन में उतार, वो कह रहा है मैं डिस्टर्ब होता हूं, कोई प्रॉब्लम नहीं, उससे कोई डिस्टर्बेंस होगी, कभी कभी ऊपर नीचे आएगा, बट भगवान की इच्छा पूरी करते जाओ, आंख बंद करके करते जाओ, उठा लेंगे वो हाथ पकड़ के, बैकअप दे देंगे टाइम पे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मगर देंगे जरूर, अदरवाइज उनकी बेइज्जती होगी ना, उनके तो एम्प्लॉय हैं, एम्प्लॉय की क्या बेइज्जती होगी, एम्प्लॉय की थोड़ा ना, नौकर की थोड़ा ना बेइज्जती होती है, वो तो है ही नौकर, <laughs> बेइज्जती तो मालिक की होती है। हाँ ये क्या है, तूने क्या कर दिया,
हाँ जी, आपने कहा सपने जो है वो भगवान की मर्जी से ही आते हैं, तो अगर सपने ना आते हो तो, या नहीं आते हो किसी को तो
वो भी भगवान की मर्जी से, वो भी भगवान की मर्जी है।
वो भी उनकी मर्जी है।
वो प्रलय है, सारे सपनों का प्रलय कर देते हैं, सारे सपनों की सृष्टि करते हैं। प्रलय और सृष्टि भगवान करने वाले ना, सो प्रलय भी भगवान कर देते हैं। जब पूरे तमोगुण में होते हैं तो कोई सपना नहीं, प्रलय। जब रजोगुण में आते हैं तो सृष्टि कर देते हैं सपनों की, वो देखने लगते हैं। स्मृति ज्ञानम अपोहनम च।
तो सतोगुण में क्या होता है?
सतोगुण में <laughs> सतोगुण में पता नहीं।
सपने पूरे आए।
तो
तब भी नहीं आते सत्य गुण में, ऐसा होता नहीं होता कुछ,
नहीं, सपने नहीं आना बुरी बात है। एक्चुअली देवी देवताओं को सपने आते हैं, सपने नहीं आना तो तमोगुण में है एक्चुअली। बट मेडिकली अच्छा है क्योंकि आप डीप स्लीप में हो, आपको माइंड को रेस्ट मिलता है। बट स्पिरिचुअली इतना अच्छा नहीं है क्योंकि आप पूरा सब कुछ भूल गए ना। एक्चुअली सपने नहीं आना तो आप अपने आप को सपने में, हम तो याद है, अपने आप को तो याद ही है, आई तो एग्जिस्ट कर रहा है। सपने नहीं आना, आई भी खत्म हो गया, आइडेंटिटी तो वो एक्चुअली पूरा तमोगुण में चला गया।
आइडेंटिटी खत्म हो
सबको आते सब।
कभी कभी आते हैं, कभी कभी नहीं भी आते।
मैंने रिकॉर्ड
आते हैं इंटरमिशन में आते हैं प्रहलाद।
शास्त्रों में भी है, मेडिकल में ऐसा आता वो याद नहीं रहता।
नहीं, you are wrong, नहीं ऐसा भी हो सकता है, नहीं आते। बट एनीवे मैं आर्ग्यू नहीं कर रहा इसके लिए। सपने जब नहीं आते हमें याद नहीं है ना, ठीक है, बस हम ये आर्ग्यू कर रहे हैं हमें याद नहीं है, तो हमें याद नहीं है, हम अपने आप को भूल गए at that time, we have forgotten ourselves.
ऐसे
That's a point I am bringing. So that's very bad, that is more illusion.
कैसा भी सपना हो, मतलब कोई भी सपना,
हाँ, कोई भी सपना
अच्छे बुरे कोई
हमारे कंट्रोल थोड़ी है
हमारे मतलब क्या,
नहीं। आपने कहा कि आइडेंटिटी नहीं भूलते तो वो अच्छा है, तो कोई भी मतलब एक तो अच्छे सपने हो गए, एक बुरे हो गए,
मैं तो होता ही है।
तो मैं तो है ही ना उसमें सपनों में, वो उससे बेटर है।
तो वो मतलब वो अच्छा है,
ना।
ये थोड़ा ना अच्छा है, वो गंदे सपने अच्छे हो जाएंगे तो वो तमोगुण है, वो रजोगुण है।
तो उससे बेटर है ना आने से।
तमोगुण में व्यक्ति अपने आप को भी भूल जाता है ना, ये तो तमोगुण है, शराब पी के भूल गया अपने आप को भी, कुछ और ही कर रहा है, तभी वो इसको तमोगुण कहते हैं ना, अपने एंटिटी रेज हो गई। एटलीस्ट सपने में आप ये याद तो है कि मैं हूं। कभी कभी बाई चांस कृष्णा दिखाई दे जाते हैं सपने में, कोने में बैठे हुए, कभी कभी तो होता ही है <laughs> तो बेटर है ना। अब कुछ याद ही नहीं है तो कुछ भी याद नहीं है, you can't experience that thing, you have forgotten or forgotten that, so that's a funny thing.
नींद जल्दी पूरी होती है डीप स्टेट में जाने से, उसी है कि 2 घंटे फ्रेश होता आदमी।
वो फ्रेश होता है <laughs> वो बात सही।
जैसा मोक्ष एकादशी है आज, तो गीता पढ़नी चाहिए, लेकिन गीता पूरी तो पढ़नी बात है, लेकिन तो उसमें कुछ पर्टिकुलर,
वेल, कुछ लोग पूरी पढ़ते हैं, अच्छा भी है, परायण करते हैं पूरी गीता का। हम भी करते थे पहले, 2-2.5 घंटे लगते थे,
अच्छा,
पूरे सारे श्लोक प्रभु जी ना
हम बैठ के पढ़ते थे पूरे सारे श्लोक, तो ढाई घंटे में हो जाते हैं।
लेकिन सारे पॉसिबल ना हो तो कौन सा बेटर, सारा पॉसिबल ना हो तो कौन सा बेटर है?
तो उससे बेटर पता है वैसे क्या है, सारा पढ़ने से अच्छा आप पढ़ के समझो जितना समझ सकते हो, सो मेडिटेट करो भगवान क्या कह रहे हैं,
कोई सा भी चैप्टर हो।
15वां चैप्टर पढ़ सकते हैं।
कुछ भी कर लो, 15वां कर लो, 18वां कर लो, 17वां कर लो, anything you can do. What I prefer is I sit and understand what is there, क्योंकि ऐसे फिर रिपीट करने में फिर 2.5 घंटे करके फिर थक जाते हैं, फिर सो जाओ थोड़ी देर, तो अल्टीमेटली टाइम वेस्ट हो जाता है अनटिल अनलेस एक प्रॉपरली प्लान्ड और ग्रुप ना हो। नहीं मतलब अकेले होता नहीं, ग्रुप हो तो मजा भी आता है।
हम्म।
So that's a different thing. South India में करते हैं परायण, परायण कहते हैं ना उसको,
करा
परायण।
परायण कहते हैं। It's nice if you understanding, it's nice, but mostly devotees को समझ नहीं आता क्या बोल रहे हैं, बोलते रहते हैं। सो वो एक पैरेट टाइप की चैंटिंग हो जाती है।
नहीं, रिकॉल हो जाता है प्रभु जी, श्लोक पढ़ते हैं तो याद आ जाता है ना जो बताया।
हाँ वो भी है। So if you want to do you can do, गलत नहीं। मैं प्रेफर करता हूँ मेडिटेट करना, अच्छे अच्छे श्लोकों पे ध्यान से समझना
तो दूसरे क्वेश्चन ऐसे मतलब नहीं है कि जैसे हमें अपने बच्चे हमारी भक्ति जैसे माला करते हैं तो दूसरों से गुणगान करना चाहिए, कोई दूसरे से हमारे बच्चे ने भक्ति चालू कर दी है, अच्छा है, ऐसा कोई, हाँ
सबके सामने। अच्छा ये उनको एनकरेजमेंट तो मिलती है नहीं,
बुराई नहीं है इसमें है।
तो बुराई क्या है इसमें?
नहीं ऐसा लगता है कि भाई उनको ज़्यादा अपनी अपनी हाँ कराए।
अच्छा ज्यादा अपनी अच्छा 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 कि हमारे बच्चे भक्ति कर रहे हैं, अपने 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 बच्चों के बारे में बोल रहे हैं।
वो तो पता
वेल खराबी नहीं है, उनको उनको एनकरेज करने के लिए तो बोल रहे हैं, और दूसरों को भी पता लगे कि तुम्हारे बच्चे कुछ नहीं कर रहे।
अच्छा,
इससे अच्छा क्या क्या कहना, अच्छा तुम्हारे बच्चे कुछ नहीं कर रहे, हमारे बच्चे कर रहे हैं कुछ।
हमारे बच्चे कुछ कर रहे हैं,
हाँ वो आना बेटर है, वो बोल दो तो मैसेज तो पहुंच ही गया उसके पास।
लिमिट में बोल सकते हो।
<laughs>
तो अपने गोल्स के बारे में बताना चाहिए, लक्ष्य के बारे में बताना चाहिए अपने लोगों को, नहीं बताना चाहिए जैसे प्रभु जी पूछ रहे हैं तो जैसे भगवान के लिए जो है बताना चाहिए उसमें।
किसको कौन से लक्ष्य? हर एक को नहीं बताना चाहिए। You have to discuss with guhyam akati prachati with devotees whom you have same frequency, whom you like, whom you have trust. हर एक को बताओगे तो वैल्यू भी नहीं दोगे, आएगा ठीक है इसके अपने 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 अपना चलता है तो
भक्ति कर रहा है, भक्ति कर रहा है।
ओके, Hare Krishna. Srila Prabhupada की जय।